Invalid response का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Invalid response का मतलब होता है कि जो आपने रिस्पॉन्स दिया है वो वैलिड नहीं है, वो अवैध है, वो मान्य नहीं है। यानी कि मान लीजिए आप किसी मशीन के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं और आपको दबाना चाहिए था पाँच और आपने दबा दिया छः, तो वो उस रिस्पॉन्स को समझ नहीं पाता कि ये छः जो है वो नहीं आना चाहिए था, एक से पाँच तक कुछ आना चाहिए था। तो ऐसा जो रिस्पॉन्स है या आपने कुछ गलत प्रेस कर दिया होता है या कोई गलत ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होता है तो उस समय आपको ऐसा एरर मैसेज दिखाई देता है। तो इसको आप एक बार दोबारा से प्रोसेस करें, सही रिस्पॉन्स अगर आप देंगे तो आपकी ये चीज़ प्रोसेस हो जाएगी। और उसके बाद भी नहीं होती है तो आप संबंधित कस्टमर केयर से संपर्क कर सकते हैं, वहाँ से आपको इसके बारे में और अधिक जानकारी मिल जाएगी।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।